क्लिनिक प्लस शेंपू 6 ml 1 रुपय, 650 ml 325 रुपय, मतलब 6 ml के 1 रुपय के हिसाब से 650 ml का 108 रुपय ही होना चीए, उसके बदले क्लिनिक प्लस शेंपू आपके पास 216 रुपय ज्यादा लेकर 325 रुपय ले रहा है, मतलब की 200 परसंट को ज्यादा ले रहा है मतलब 8 ml के 4 रुपय के हिसाब से 52 ml का 34 रुपय ही होना चीए, उसके बदले हेड और शेंपू आपके पास 54 रुपय ज्यादा लेकर 88 रुपय ले रहा है, मतलब की 188 परसंट को ज्यादा ले रहा है कोलगेट मैक्स फ्रेश पैस्ट, 50 गराम 20 रुपय, 150 गराम 92 रुपय, मतलब 50 गराम के 20 रुपय के हिसाब से 150 गराम का 60 रुपय ही होना चीए, उसके बदले कोलगेट आपके पास 32 रुपय ज्यादा लेकर 92 रुपय ले रहा है, मतलब की 153 परसंट ज्यादा कोश्ट ले र लोली, 15 गराम 20 रुपय, 25 गराम 50 रुपय, मतलब 15 गराम के 20 रुपय के हिसाब से 25 गराम का 34 रुपय ही होना चीए, उसके बदले फेरन लवली आपके पास 16 रुपय ज्यादा लेकर 50 रुपय ले रहा है, मतलब की 150 परसंट कोश्ट ज्यादा ले रहा है, सर्फ एकसल वश्ण पौबर, 80 गराम थूसर, 10 रुपय, 1 किलो 410 रुपय, मतलब 1 किन रुपय के 30 रुपय के हिसाब से 1 किलो का 300 रुपय ही होना चीए, उसके बदले रेड लिबल टी आपके पास 110 रुपया ज्यादा लेकर 410 रुपय ले रही है, मतलब की 149 परसंट कोश ज्यादा ले रही है सर्फ एक्सेल वशिंग पॉडर 80 ग्राम 10 रुपे 1 किलो 170 रुपे मतलब 80 ग्राम के 10 रुपे के हिसाब से 1 किलो का 125 रुपा ही होना चीए उसके बदले सर्फ एक्सेल आपके पास 45 रुपे ज्यादा लेकर 170 रुपे ले रहा है मतलब की 136 परसंट को ज्यादा ले रहा है एरियल वशिंग पॉडर 85 ग्राम 10 रुपे 1 किलो 249 रुपे मतलब 85 ग्राम के 10 रुपे के हिसाब से 1 किलो का 180 रुपे ही होना चीए उसके बदले एरियल आपके पास 59 रुपे ज्यादा लेकर 249 रुपे ले रहा है मतलब 141 परसंट को ज्यादा ले रहा है नेस्ट कैफे 7.5 ग्राम 10 रुपे 50 ग्राम 130 रुपे मतलब 7.5 ग्राम के 10 रुपे के हिसाब से 50 ग्राम का 66 रुपे ही होना चीए उसके बदले नेस्ट कैफे आपके पास 63 रुपय ज्यादा लेकर 130 रुपय ले रहा है मतलब 195 परसंट कोश ज्यादा ले रहा है लाइब बोई 62 ग्राम 10 रुपय 125 ग्राम 28 रुपय मतलब 62 ग्राम के 10 रुपय के हिसाब से 125 ग्राम का 20 रुपय ही होना चाहिए उसके बदले लाइव बोई आपके पास 8 रुपे ज्यादा लेकर 28 रुपया ले रहा है मतलब 149 परसंट कोश ज्यादा ले रहा है डेटल शॉप 45 ग्राम 10 रुपय 300 ग्राम 103 रुपय मतलब 45 ग्राम के 10 रुपय के हिसाब से 300 ग्राम का 66 रुपय ही होना चाहिए उसके बदले डेटल आपके पास 40 रुपया ज्यादा लेकर 103 रुपय ले रहा है मतलब 167 परसंट कोश ज्यादा ले रहा है लक्स शॉप 54 ग्राम 10 रुपय 100 ग्राम 27 रुपय मतलब 54 ग्राम के 10 रुपय के हिसाब से 100 ग्राम का 19 रुपय ही होना चाहिए उसके बदले लक्स आपके पास 8 रुपय ज्यादा लेकर 27 रुपय ले रहा है मतलब 146 परसंट कोश ज्यादा ले रहा है पॉंट्स फेस पाउडर 25 ग्राम 10 रुपय 50 ग्राम 49 रुपय मतलब 25 ग्राम के 10 रुपय के हिसाब से 50 ग्राम का 20 रुपय ही होना चाहिए उसके बदले पॉंट्स आपके पास 19 रुपय ज्यादा लेकर 49 रुपय ले रहा है मतलब 195 परसंट कोश ज्यादा ले रहा है वैसलीन बोडी लोशन 20 एमेल 10 रुपय है 200 एमेल 150 रुपय मतलब 20 एमेल के 10 रुपय के हिसाब से 200 एमेल का 100 रुपय ही होना चाहिए उसके बदले वैसलीन आपके पास 50 रुपय ज्यादा लेकर 150 रुपय ले रहा है मतलब 180 परसंट कोश ज्यादा ले रहा है वैसलीन पेट्रोलियम जेली 10 ग्राम 5 रुपय 42 ग्राम 67 रुपय मतलब 10 ग्राम के 5 रुपय के हिसाब से 22 ग्राम का 21 रुपय ही होना चाहिए उसके बदले वैसलीन आपके पास 36 रुपय ज्यादा लेकर 67 रुपय ले रहा है मतलब 319 परसंट कोश ज्यादा ले रहा है दोस्तो तो देखा आपने ये मॉल और मल्टीनेशनल कंपनिया मिलकर हमें कैसे लूटती है तो अब आप जब नेक्स टाइम मॉल में खरेदी करना जाए तो छोटा पेकेट और बड़ा पेकेट को कंपेर करना ना भूले और इन मल्टीनेशनल कंपनियों की ठगाई से बचे और अपना पैसा भी बचाए